तो स्वागत है आप सभी का GyapanAcademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है उसका पार्ट नाइन है। हैशटैग नाइन आप लोग को थंबनेल पर लिखा हुआ दिखाई दिया होगा, ठीक। तो ये हैशटैग नाइन है जिसमें हम लोग चैप्टर नंबर नाइन के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा वी वी आई है, यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो चलिए बिना देर की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप लोग को सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से देखना है और अपने हिसाब से आप लोग सोच समझ कर आंसर दीजिएगा, फिर आप लोग मेरे आंसर से मिलाइएगा और लास्ट में आप लोगों को अपना स्कोर ज़रूर बताना है कमेंट में कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं, ठीक। तो चलिए हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है, समझना है, उसी के साथ उसका सही आंसर आप लोग को याद करते चलना है, ठीक। तो चलिए,
हाँ, तो यहाँ से आप लोग का सवाल स्टार्ट हो रहा है और चैप्टर का नाम ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है, भूले बिसरे गीत। ये आप लोग के चैप्टर का नाम है जिसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं, ठीक। तो जो सबसे पहला सवाल है ऑब्जेक्टिव सवाल, वो ये है कि सैयद अजीज़ अहमद किस ओहदे से सबकदोश हुए, यानी कि सैयद अजीज़ अहमद जो है ना किस पोस्ट से रिटायर हो गए। ऑप्शन ए में है मैनेजर, बी में है डायरेक्टर, सी में है वकील और डी में है डॉक्टर। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B, director general के पोस्ट पर से सैयद अजीज़ अहमद रिटायर हुए थे, सबकदोश हुए थे, ठीक। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि भूले बिसरे गीत अफसाना के अफसाना निगार कौन है, यानी कि भूले बिसरे गीत ये जो अफसाना है कहानी, तो इस कहानी के लिखने वाले कौन है, यानी कि अफसाना निगार कौन है। ऑप्शन ए में है सलाम बिन रज़ाक, बी में है जिलानी बानो, सी में है शफ़ी जावेद, डी में है सआदत हसन मंटू। तो इसका सही जवाब आप लोगों को मालूम होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शफ़ी जावेद का लिखा हुआ है ये अफसाना भूले बिसरे गीत। Option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि सैयद अजीज़ अहमद को डायरेक्टर के ओहदे से सबकदोश हुए कितने साल हो चुके थे। सैयद अजीज़ अहमद को डायरेक्टर जनरल के जो पोस्ट पर थे हैं, तो डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर से सबकदोश यानी कि रिटायर हुए कितने साल हो चुके थे। ऑप्शन ए में है पाँच, बी में है दस, सी में है पंद्रह और डी में है बीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दस। दस साल हो चुके थे रिटायर हुए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर चार कि सैयद अजीज़ अहमद का नवासा टेलीविज़न पर क्या देख रहा था। ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग के एग्ज़ाम में देखने को मिल चुका है और आप बोल सकते हैं हर साल मतलब दो तीन साल गैपिंग करके पूछता ही है आप लोग के एग्ज़ाम में। तो इसका सही जवाब बताइए। ऑप्शन ए में है छोटा भीम, बी में है लो ऑन इंटरनेट, सी में है मोटू पतलू और डी में है पकड़म पकड़ाई। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा option number B, Lo on internet. Syed Aziz Ahmad का जो नवासा है वो टेलीविज़न पर लो ऑन इंटरनेट नाम का कार्टून देख रहा था। ये भी मैं आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ा रही थी तभी बताई थी, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, पाँच नंबर सवाल है, रवि रंजन कौन थे? ऑप्शन ए में है सैयद अजीज़ अहमद के दोस्त, बी में है सैयद अजीज़ अहमद के भाई, सी में है सैयद अजीज़ अहमद का भांजा और डी में है सैयद अजीज़ अहमद का भतीजा। तो इसका सही जवाब आप लोगों को मालूम होगा अगर आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे तो। मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि रवि रंजन जो था ना, वो सैयद अजीज़ अहमद के, सैयद अजीज़ अहमद का दोस्त था। तो ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सिक्स है कि भूले बिसरे गीत सिन्फ है, मतलब भूले बिसरे गीत ये क्या है? अफसाना, दास्तान है कि अफसाना है कि मजमून है कि गीत है? तो इसका सही जवाब आप लोगों को मालूम होगा, ये शुरुआत ही में बता दिया गया। यहाँ पर देखिए ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है ना, भूले बिसरे गीत अफसाना के अफसाना निगार, यानी कि भूले बिसरे गीत क्या है? अफसाना है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, भूले बिसरे गीत क्या है? अफसाना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सात है कि सैयद अजीज़ अहमद का एक पुराना साथी क्या था? ऑप्शन ए में है सेब, बी में है आम, सी में है शराब और डी में है सिगरेट। तो सैयद अजीज़ अहमद का एक पुराना साथी था सिगरेट। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, आप लोगों के इस चैप्टर में भूले बिसरे गीत नाम का ये जो अफसाना है, इसमें सैयद अजीज़ अहमद का एक पुराना साथी बताया गया है ट्रांजिस्टर, याद रखना है। सिगरेट जो है ना, सिगरेट भी सैयद अजीज़ अहमद का एक पुराना साथी है, लेकिन अगर मेनली बात की जाए तो आप लोगों के चैप्टर में बताया गया है कि सैयद अजीज़ अहमद का एक पुराना साथी था ट्रांजिस्टर, जिस पर वो भूले बिसरे गीत नाम का प्रोग्राम सुना करते थे। ठीक, तो अगर ऑप्शन में ट्रांजिस्टर दिया रहे ना तो आप लोग को ट्रांजिस्टर लगाना है। अभी यहाँ पर ऑप्शन में सिगरेट दिया था तो मैं सिगरेट लगा दी, अगर ट्रांजिस-, ट्रांजिस्टर दिया रहता तो आप लोग को ट्रांजिस्टर टिक करना है। ठीक है, तो जो कि ट्रांजिस्टर सैयद अजीज़ अहमद का एक पुराना साथी था और यहाँ तक कि सिगरेट भी इनका एक पुराना साथी था। तो सिगरेट दिया रहेगा तो सिगरेट लगाना है, ट्रांजिस्टर दिया रहेगा तो ट्रांजिस्टर लगाना है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर आठ है कि भूले बिसरे गीतों का प्रोग्राम कितने बजे ख़त्म हो गया? भूले बिसरे गीत का प्रोग्राम ख़त्म हो जाता था कितना बजे, ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, साढ़े सात बजे। Option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि शफ़ी जावेद के घर का माहौल कैसा था? अदबी था कि शायराना था कि समाजी था कि कुछ भी नहीं था? <laughs> तो आप लोगों को बताना है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अदबी। शफ़ी जावेद के घर का माहौल अदबी था। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन कि शफ़ी जावेद की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है गोरखपुर, बी में है लाहौर, सी में है पटना और डी में है मुजफ्फरपुर। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, मुजफ्फरपुर में शफ़ी जावेद की पैदाइश हुई थी, उनका जन्म हुआ था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन कि शफ़ी जावेद की पैदाइश कब हुई? छः इधर चला जाएगा, ठीक है, छः जुलाई उन्नीस सौ तिरपन, पाँच मई अट्ठारह सौ पैंसठ, चार जुलाई उन्नीस सौ तिरपन कि चार जनवरी उन्नीस सौ पैंतीस। तो इसका सही जवाब क्या होगा आप लोगों को मालूम होगा, ये बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चार जनवरी उन्नीस सौ पैंतीस को शफ़ी जावेद की पैदाइश हुई थी।
आगे बढ़ते हैं, ट्वेल्व नंबर सवाल है कि शफ़ी जावेद का असल नाम क्या था? ऑप्शन ए में है शफ़ी जावेद अख्तर, बी में है सैयद मोहम्मद शफ़ीउद्दीन, सी में है फ़ज़ल दीन और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Syed Mohammad Shafiuddin असल नाम था शफ़ी जावेद का। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि शफ़ी जावेद किस सब्जेक्ट में एमए किए थे? किस सब्जेक्ट से, किस सब्जेक्ट से वो एमए किए थे? ऑप्शन ए में है फ़लसफ़ा, बी में है मौसीकी, डी सी में है अदबियात और डी में है समाजियात। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समाजियात में शफ़ी जावेद एमए किए थे, समाजियात सब्जेक्ट से। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि शफ़ी जावेद के पहले अफसाना का नाम क्या है? ए में है वक्त के असीर, बी में है तारीफ़ उस खुदा की, सी में है खुली जो आँख और डी में है आर्ट और तंबाकू। तो यहाँ पर आप लोगों को बताना है इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें शफ़ी जावेद का पहला अफसाना यानी कि पहला कहानी का नाम है। ठीक, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आर्ट और तंबाकू। याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग के एग्जाम में पूछा जा चुका है। शफ़ी जावेद का पहला अफसाना यानी कि पहला कहानी का नाम क्या है? आर्ट और तंबाकू। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, एक मिनट, हाँ अगला क्वेश्चन है कि आर्ट और तंबाकू, यहाँ पर गलती से आटा लिखा गया है, आटा टाइप हो गया है, बट यहाँ पर क्या रहेगा? आर्ट, आर्ट और तंबाकू, यही होता है, उर्दू टाइपिंग में थोड़ी गलती हो जाती है बट कोई दिक्कत नहीं है। आर्ट और तंबाकू लिखा गया है, कब शाये हुआ? आर्ट और तंबाकू नाम का ये जो कहानी है अफसाना, ये कब शाये हुआ? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ पचपन, बी में है उन्नीस सौ चौवन, सी में उन्नीस सौ तिरपन और डी में उन्नीस सौ बावन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ तिरपन में आर्ट और तंबाकू नाम का अफसाना प्रकाशित हुआ। आगे बढ़ते हैं, शफ़ी जावेद अफसाना निगार के अलावा और क्या थे? ऑप्शन ए में है नज़्म निगार, बी में है इंशाइया निगार, सी में है मजमून निगार और डी में है खाका निगार। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, नज़्म निगार। शफ़ी जावेद अफसाना लिखने के अलावा वो नज़्म भी लिखा करते थे, यानी कि वो एक नज़्म निगार भी थे। आगे बढ़ते हैं, अगला है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन कि शफ़ी जावेद कहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर बने? ठीक है, तो ऑप्शन ए में है अमलदर आमद कमेटी, बी में है बिहार उर्दू एकेडमी, सी में है ऑल इंडिया मीर एकेडमी और डी में है इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी। इन चारों ऑप्शन में से कौन से कमेटी या फिर सोसाइटी के वो एडमिनिस्ट्रेटर बने थे, आप लोग को यही बताना है। तो शफ़ी जावेद है ना, वो बने थे इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के एडमिनिस्ट्रेटर। तो option number D is your right answer. आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। दर्ज ज़ैल में कौन शफ़ी जावेद का लिखा हुआ अफसानवी मजमुआ नहीं है? यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें शफ़ी जावेद का लिखा हुआ अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का किताब नहीं है। ठीक, तो देखिए ऑप्शन ए में है दायरा से बाहर, बी में है रात रात शहर और मैं, सी में है नंगी दोपहर का सिपाही और डी में है तारीफ़ उस खुदा की।
तो बताइए ये इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ये अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का किताब है जो कि शफ़ी जावेद का लिखा हुआ नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नंगी दोपहर का सिपाही जो है ना, ये शफ़ी जावेद का लिखा हुआ कहानी का किताब नहीं है। बाकी दायरे से बाहर, रात, शहर और मैं, तारीफ़ उस खुदा की, ये तीनों जो है ना आप लोगों का शफ़ी जावेद का लिखा हुआ कहानी का किताब है। बाकी नंगी दोपहर का सिपाही शफ़ी जावेद द्वारा नहीं लिखा गया है। तो option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कि आर्ट और तंबाकू को अफसाना, एक मिनट, आर्ट और तंबाकू अफसाना जो है ये कहानी दरभंगा के किस माहनामे में शाये हुआ? ठीक, ऑप्शन ए में है अलपंच, बी में है अफ़क, सी में है खलक और डी में है अल हिलाल। तो इसका राइट आंसर आप लोग को मालूम हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अफ़क। ठीक, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बीस नंबर सवाल है कि शफ़ी जावेद गवर्नर बिहार के क्या थे? ए में है प्रेस सेक्रेटरी, बी में है सेक्रेटरी, सी में है एडमिनिस्ट्रेटर और डी में है मिनिस्टर। तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ शफ़ी जावेद जो है ना वो गवर्नर बिहार के प्रेस सेक्रेटरी थे। Option number A is right answer. ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। शफ़ी जावेद एम ए किस यूनिवर्सिटी से किए थे? एम ए शफ़ी जावेद किस यूनिवर्सिटी से किए थे? ऑप्शन ए में है लाहौर यूनिवर्सिटी, बी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, सी में है पटना यूनिवर्सिटी और डी में है मुजफ्फरपुर यूनिवर्सिटी। तो ये आप लोगों के चैप्टर के शुरुआत में ही लिखा गया है कि शफ़ी जावेद जो है ना वो पटना यूनिवर्सिटी से एम ए किए थे। Option number C is your right answer. आगे बढ़ते हैं, लास्ट सवाल है आप लोगों का, सवाल नंबर ट्वेंटी टू कि सैयद अजीज़ अहमद कमरे में जाकर क्या ढूंढने लगे? तो सैयद अजीज़ अहमद जो है ना वो कमरे में जाकर ट्रांजिस्टर ढूंढने लगे, जो कि सैयद अजीज़ अहमद का एक पुराना साथी था।
तो ये था चैप्टर नंबर नाइन का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, ठीक। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में मजा आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।